Hello friends, welcome to technical episode pro. मैं हूं शुभंकर। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे pm kisan registration के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, pm Kisan Samman Nidhi yojana का जो रजिस्ट्रेशन है वो फिर से स्टार्ट हो चुका है। तो किस तरह से आपको रजिस्ट्रेशन करना है आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। फ्रेंड्स, ओल्ड वाला जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस था वो बिल्कुल चेंज हो चुका है। तो किस तरह से अभी आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा आज की इस वीडियो में मैं डिटेल्स में बताऊंगा। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं हमेशा की तरह आपको बोलूँगा, अगर आपने पहली बार मेरे चैनल पे आया है एंड अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो मैं pm Kisan Samman Nidhi का जो ऑफिशियल वेबसाइट है pmkisan.gov.in उस पर अभी आ चुका हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, pm kisan का न्यू रजिस्ट्रेशन अभी स्टार्ट हो चुका है, लेकिन अगर आप नॉर्मल यूज़र हो एंड अगर आप यहाँ पे आके न्यू फार्मर रजिस्टर्ड करोगे तो अभी नहीं होगा। ओल्ड वाला प्रोसेस अभी चेंज हो चुका है, अभी आपको न्यू प्रोसेस फॉलो करना होगा, तभी जाके आप pm Kisan Samman Nidhi में आपका नाम जोड़ पाओगे। तो न्यू प्रोसेस क्या है फ्रेंड्स, तो उसको जानने के लिए इस वीडियो को आपको शुरू से लेकर एंड तक देखना पड़ेगा, तभी आपको फुल प्रोसेस पता चलेगा। आज के टाइम पे सिर्फ और सिर्फ सीएससी सेंटर ही pm kisan में रजिस्ट्रेशन कर सकता है, लेकिन वहाँ पर भी एक न्यू ट्रिक है। अगर नॉर्मल आप सीएससी लॉगिन करोगे एंड pm kisan को अप्लाई करोगे तो नहीं होगा, वहाँ पर भी प्रोसेस कुछ चेंज किया गया है। तो मैं आपको दिखाऊंगा, आप वीडियो में बने रहिए। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी आपको सीएससी के थ्रू ही रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। अगर आप एक नॉर्मल सिटीजन हो एंड आप चाहते हो कि आपका नाम pm kisan में रजिस्ट्रेशन करना, तो आपको किसी भी सीएससी सेंटर पे जाना पड़ेगा। तो वीडियो में आप बने रहिए, मैं लास्ट में आपको दिखाऊंगा सीएससी सेंटर किस तरह से फाइंड किया जाता है एंड आपके नियर में कौन सा सेंटर है। तो देखिए, सबसे पहले सीएससी जिसके पास से वो क्या करेगा, pm kisan की ऑफिशियल वेबसाइट पे आना पड़ेगा एंड उसके बाद देखिए यहाँ पर राइट साइड कॉर्नर पे देखिए सीएससी लॉगिन है। तो फ्रेंड्स, जैसे आप क्लिक करोगे देखिए आपके सामने इस तरह का डैशबोर्ड आ जाएगा। यहाँ पर आप अपना CSC ID and password को एंटर करोगे, यहाँ पर जो कैप्चर कोड दिया गया है उसके बाद आपको साइन इन करना पड़ेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं साइन इन कर लूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसे आप साइन इन कर लोगे इस तरह का डैशबोर्ड आपके सामने खुल के आएगा। यहाँ पर क्या है देखिए सीएससी डैशबोर्ड लिखा है एंड देखिए सीएससी यूजर।
तो अभी देखिए यहाँ पर लॉग आउट का भी ऑप्शन आ चुका है, यानी हम PM kisan की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर सीएससी लॉगिन कर चुके हैं। उसके बाद देखिए फार्मर रजिस्ट्रेशन, तो जैसे आप इस फार्मर रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करोगे देखिए फ्रेंड्स कुछ भी काम नहीं कर रहा है। तो फ्रेंड्स अगर आप सीएससी के थ्रू अप्लाई करते हो तो यहाँ पर आपको पंद्रह रुपीज़ का पेमेंट करना पड़ेगा पर रजिस्ट्रेशन। नॉर्मल रजिस्ट्रेशन करने के बाद उसका फॉर्म सबमिट हो जाता था, लेकिन यहाँ पर भी फॉर्म सबमिट होगा, लेकिन बाद में आपको पंद्रह रुपीज़ के यहाँ पर पेमेंट करना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन ऐसे अगर आप क्लिक करोगे तो ओपन नहीं होगा। तो देखिए उसके लिए क्या करना पड़ेगा, अलग से एक लिंक है। तो फ्रेंड उसके लिए क्या करना पड़ेगा, एक न्यू लिंक है, तो चलिए मैं उसको ओपन कर लेता हूँ। तो देखिए फ्रेंड जैसे मैंने यहाँ पर ओपन कर लिया है, देखिए न्यू फार्मर रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन हमारे सामने खुल के आ गया। यहाँ पर आप देख सकते हो मैं कोई भी स्क्रीनशॉट आपको नहीं दिखा रहा हूँ, मैं आपको लाइव प्रोसेस के साथ दिखा रहा हूँ। देखिए मैं कोई भी स्टेट को यहाँ पर सिलेक्ट करूँगा, उसके बाद मैं डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करूँगा, उसके बाद देखिए सब डिस्ट्रिक्ट, तो देखिए उसके बाद ब्लॉक आ गया, विलेज आ गया, तो सभी यहाँ पर आपको आ जाएगा। उसके बाद देखिए जेंडर सिलेक्ट कर सकते हो, कैटेगरी आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा, फार्मर्स का नेम यहाँ पर एंटर करना पड़ेगा। एंड उसके बाद देखिए फार्मर्स टाइप यहाँ पर अदर से स्मॉल है, तो जो भी आपका है आप यहाँ पर एंटर करोगे। उसके बाद देखिए आपको आईएफएससी कोड देना होगा, बैंक का नेम यहाँ पर ऑटोमेटिकली कैलकुलेटेड होके आ जाएगा। उसके बाद देखिए आपको अकाउंट नंबर देना पड़ेगा, तो मैं आपको बोलूँगा फार्मर का जो एक्टिव मोबाइल नंबर है उसी को आप यहाँ पर एंटर करना। तो फ्रेंड्स मैं अभी आपको बताता हूँ ये लिंक आपको कहाँ पर मिलेगा। देखिए फ्रेंड्स अगर ये लिंक आपको चाहिए तो यहाँ पर दो कंडीशन है। पहले आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा एंड कमेंट एंड कमेंट पे आपको लिखना पड़ेगा जो न्यू रजिस्ट्रेशन का लिंक है उसको प्रोवाइड कीजिए, तभी मैं आपको ये लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। तो फिलहाल के लिए मैं इसको डिस्क्रिप्शन में नहीं दूंगा। अगर आप सब्सक्राइब करते हो मेरे चैनल को एंड कमेंट करते हो कि ये लिंक आपको चाहिए तभी मैं इसको प्रोवाइड करूंगा। तो ये काम करने के बाद आपको 24 आवर्स वेट करना पड़ेगा। जी हाँ फ्रेंड्स, आप ध्यान से सुन लीजिए एंड देख लीजिए, तभी आप यहाँ पर सक्सेसफुल रजिस्ट्रेशन कर पाओगे, नहीं तो नहीं कर पाओगे। उसके बाद आपको मेक पेमेंट पे क्लिक करना होगा। तो जैसे आप मेक पेमेंट पे क्लिक कर दोगे, देखिए यहाँ पर आधार नंबर देना होगा, ये कैप्चर कोड देने के बाद सर्च करोगे उस बेनिफिशियरी का नाम आ जाएगा एंड यहाँ पर देखिए साइड में पेमेंट का ऑप्शन आएगा, उस पेमेंट पे क्लिक करके आपको यहाँ पर पेमेंट करना होगा। सीएससी से आपका फाइव रुपीज़ के आसपास कुछ कटेगा एंड आप बेनिफिशियरी के साथ पंद्रह रुपीज़ ले लोगे एंड ये रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, फिलहाल के टाइम पे यही प्रोसेस को फॉलो करके आप PM kisan में न्यू रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। लेकिन फ्रेंड्स मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, अगर आपको रजिस्ट्रेशन का लिंक चाहिए तो आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा एंड कमेंट बॉक्स में लिखना पड़ेगा। तो आपको भी ये लिंक चाहिए तो फटाफट मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को एक लाइक कीजिए एंड कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए कि ये लिंक चाहिए। तो फ्रेंड्स मैं अभी आपको दिखाता हूँ सीएससी सेंटर को आप किस तरह से फाइंड कर सकते हो। तो फ्रेंड उसके लिए आपको गूगल पे सीएससी लोकेटर आपको लिखना पड़ेगा। तो सीएससी लोकेटर आप जैसे ही लिखोगे, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर एक ऑप्शन आया है registration dot C S C dot gov dot in and देखिए वीएलई लोकेटर्स, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। तो जैसे फ्रेंड्स आप क्लिक करोगे, देखिए यहाँ पर सीएससी का ऑफिशियल वेबसाइट खुल जाएगा। यहाँ पर आपको स्टेट का नेम सिलेक्ट करना पड़ेगा एंड उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो कोई भी मैं एक डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लेता हूँ एंड जैसे मैं सिलेक्ट करके यहाँ पर सर्च करूँगा, देखिए फ्रेंड्स इस डिस्ट्रिक्ट में जहाँ पर भी सीएससी सेंटर है सभी यहाँ पर आ गया है। यहाँ पर फ्रेंड्स देख सकते हो उसका सीएससी आईडी दिया गया है, वीएलई नेम है, कौन सा स्टेट, कौन सा डिस्ट्रिक्ट एंड उसका फुल एड्रेस दिया गया है। तो इसी एड्रेस पे आपको विजिट करना पड़ेगा एंड वहाँ से आपको PM Kisan registration कराना पड़ेगा। तो फिलहाल के लिए यही प्रोसेस है। अगर फ्यूचर में ओपन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाता है, पहले जैसा होता था जो कोई भी कर सकता था, तो मैं फिर से एक वीडियो बनाऊंगा एंड आपको तुरंत बता दूंगा जो न्यू रजिस्ट्रेशन है वो सभी के लिए स्टार्ट हो गया है। लेकिन जब तक स्टार्ट नहीं होता है आपको सीएससी सेंटर के थ्रू ही करना पड़ेगा। मैंने यहाँ पर जो हमारा लोकल एडीए ऑफिस है, जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है, वहाँ पर भी मैंने कॉल किया था, तो मुझे बोला गया फ़िलहाल के लिए सीएससी सेंटर से ही होगा, अभी जो नॉर्मल यूज़र है उसके लिए बंद कर रखा है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में इतना ही बताना था। तो ये वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। एंड अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। एंड फ्रेंड अगर आपको PM Kisan की रजिस्ट्रेशन लिंक चाहिए तो फटाफट कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। तो लास्ट में फ्रेंड्स अगर आपने मुझे अभी तक सोशल मीडिया पे फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ मुझे सोशल मीडिया पे भी फॉलो कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में आपको Facebook, Twitter, Instagram and Telegram सभी का लिंक मिल जाएगा। तो टेलीग्राम पे मैं सबसे पहले अपडेट देता हूँ, तो फटाफट Telegram Channel पे ज्वाइन हो जाइए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले बाय बाय।